बजट सत्र की शुरुआत हो चुकी है राष्ट्रपति के अभिभाषण के साथ में, लेकिन आम आदमी पार्टी ने इसका बायकाट किया है। ऐसे में बयान भी आया है प्रधानमंत्री की तरफ से कि आदिवासी महिला जो कि राष्ट्रपति हैं उनके सम्मान में सभी सांसदों को रहना चाहिए था, तो क्या आप उनका अपमान कर रहे हैं? इस तरह के आरोप लग रहे हैं।
देखिए, इस देश के करोड़ों लोगों का अपमान हुआ है, इस देश के करोड़ों लोग लुट गए हैं, जिन्होंने एलआईसी और एसबीआई में अपनी जिंदगी की गाढ़ी कमाई का पैसा लगाया है, उनके ऊपर चिंता के बादल मंडरा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को इन बातों का जवाब देना चाहिए। और मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि अडानी जिस व्यक्ति ने लाखों करोड़ की लूट की, वो आपका मित्र है, वो आपकी पार्टी को चंदा देता है, अब तक आप खाम-, खामोश क्यों हैं? उस पे, उस पे क्यों नहीं कर-, कहते कि हम सदन में चर्चा कराएंगे? कल भी मैंने सर्वदलीय बैठक में ये मुद्दा उठाया था, उस पे प्रधानमंत्री जी कुछ नहीं बोल रहे हैं। अच्छा, आप एक चीज बताइए, इस देश के करोड़ों वो महिला आदिवासी, करोड़ों वो आदिवासी, करोड़ों वो दलित, वो पिछड़े, वो शोषित, वो ठेला लगाने वाले, वो गरीब इंसान, जिन्होंने अपनी बेटी की शादी के लिए पैसा एलआईसी में लगा रखा है, एसबीआई में लगा रखा है, बैंकों में जमा कर रखा है, उनका पैसा लुट गया, इस पे जवाब नहीं देना चाहिए प्रधानमंत्री जी को?
लेकिन राष्ट्रपति
ये उन करोड़ों लोगों के भविष्य के साथ खिलवाड़ नहीं है?
जी जी।
तो इसलिए मैं ये कहता हूं कि आज मुद्दा सामने यह है कि एक व्यक्ति ने पूरे देश को, जिसके नाम पर मोदी जी ने पोर्ट कर दिया, मोदी जी ने एयरपोर्ट कर दिया, मोदी जी ने तेल दे दिया, मोदी जी ने बिजली दे दी, मोदी जी ने पानी दे दी, मोदी जी ने सीमेंट की फैक्ट्री दे दी, पूरा देश उस व्यक्ति के नाम नीलाम कर दिया। और उसके बाद इतना बड़ा भ्रष्टाचार हो गया, कोई जवाब नहीं दे रही सरकार। और इस भ्रष्टाचार को समझने के लिए भी कोई विज्ञान लगाने की जरूरत नहीं है। मॉरिशस जैसे देश में, एंटीगुआ जैसे देश में, टैक्स हेवन कंट्रीज में उस व्यक्ति ने फर्जी कंपनियां खरीद, खोली, उन्हीं फर्जी कंपनियों के जरिए अपनी ही कंपनी के शेयर भारत में खरीदे, उस शेयर के दाम इन्होंने बढ़ाए और लाखों करोड़ रुपए का बैंकों से कर्जा ले लिया।
लेकिन
एलआईसी का सतासी हजार करोड़ रुपए लगा हुआ है अडानी की कंपनी में। किसके कहने पे लगा हुआ है? मोदी जी को जवाब देना चाहिए। हजारों करोड़ रुपए एसबीआई ने कर्जा दिया है अडानी को, किस, किसके कहने पे दिया है? जवाब देना चाहिए नरेंद्र मोदी जी को सामने आके। और वो व्यक्ति कह रहा है कि भारत पे हमला हो गया, कल को कोई जेब कतरा पकड़ा जाएगा, वो कहेगा भारत पे हमला कर दिया थानेदार ने।
आ, सरकार
तो जिस व्यक्ति ने देश के करोड़ों लोगों की जेब लूटी है, वो कह रहा भारत पे हमला हो गया, और भारत पे अगर हमला हो गया तो कहां छुपे हैं मोदी जी? उनको जवाब देना चाहिए सामने आके।
सरकार से आपका सवाल पूछना जायज़ है, लेकिन जो राष्ट्रपति हैं वो सरकार का हिस्सा नहीं होती हैं।
राष्ट्रपति की गरिमा पर कोई सवाल नहीं उठ रहा है, महामहिम राष्ट्रपति जी के सम्मान पर कोई सवाल ही नहीं है। हम तो इस देश के करोड़ों आदिवासियों की, दलितों की, पिछड़ों की, गरीबों की, आम आदमी की गाढ़ी कमाई का पैसा जो डूबा है, हम तो उसका सवाल उठा रहे हैं। ये कहां की बात कहां जोड़ रहे हो भाई आप?
हम्म।
हम सवाल उठा रहे हैं देश के करोड़ों गरीबों का, महिलाओं का, पिछड़ों का, शोषितों का, दलितों का, आदिवासियों का, आम आदमी का जिनका पैसा डूब गया है, वो करोड़ों निवेशकों का, वो कहां की बात कहां जोड़ रहे हैं। तो जैसे वो कहा जाता है हम लोगों के यहाँ कि आओ बाओ साओ, वो बोलने से काम नहीं चलेगा।
आज बाइकाट के आगे
सीधे जवाब दो, ये लाखों करोड़ की लूट जो हुई है उसका जवाब दो।
आज बाइकाट के आगे का रुख क्या रहने वाला है?
देखते हैं सरकार क्या फैसला लेती है। सदन में सदन में चर्चा की मांग करेंगे हम लोग।
आखिरी अंतिम
इस अडानी सबसे बड़ा मुद्दा इस वक्त है, उसकी लाखों करोड़ की लूट।
किन विषयों पे चाहेंगे चर्चा? अच्छा, आखिरी सवाल मेरा आपसे, दो राज्यों में आपकी सरकार है, बजट पेश किया जाना है, कैसी उम्मीदें हैं आपकी दिल्ली या पंजाब को लेकर?
अब देखिए, ये लोग जिस प्रकार की दुर्भावना से काम करते हैं, इनसे बहुत ज़्यादा उम्मीद करना बेकार है। ये तो खाली आप ये पूछें कि कितने कितने अड़ंगे लगा सकते हैं तो उसके बारे में ज़रूर थोड़ा बहुत बता सकता हूँ। इनसे कोई उम्मीद करना बेकार है।
आम व्यक्ति के लिए कोई आप राहत चाहते हो,
क्या राहत दिया है सरकार ने अब तक?
मांग करते हो, कुछ उम्मीद है?
क्या राहत दिया है बताइए आप? कितने लोगों को रोजगार दे दिया, कहाँ महंगाई कम कर दी? कैंसर जैसी दवाओं पे तो इन्होंने टैक्स बढ़ा दिए, दूध दही छाछ आटा दाल चावल पे टैक्स टैक्स बढ़ा दिए, डीजल पेट्रोल पे टैक्स बढ़ा दिए।